How to grow new channel on YouTube from 0 subscribers in 3 steps only नहीं, ये कोई clickbait नहीं है, मैं already 3 YouTube channels को 0 से बड़ा बना चुका हूँ L grow पर 3 लाग से भी जादा, critic पर 40,000 तो grow with L grow पर 30,000 से भी जादा subscribers केवल 10-15 videos में ही होने वाले हैं तो मुझे idea है कि एक नए channel को 0 से उपर कैसे ले जाया जाता है So, इस वीडियो में मैं तुम्हें step 0 से लेकर step 3 केवल 3 steps में बताऊंगा कि तुम कैसे अपने channel को 0 subscribers से grow करवा सकते हो Step 2 में तुम्हें खुद का growth secret बताया तो अगर तुम उसे miss करते हो तो जादा नुकसान तुम्हारा होगा Okay, so 0 से grow करने की पूरी strategy तो मैं तुम्हें इस वीडियो में बता दूँगा And at least इस topic पर तो तुम्हें कोई और वीडियो देखनी की ज़रुद बिल्कुल भी नहीं होगी But strategy जान लेना और उसे सही से apply करपाने में फर्क होता है मेरे पास कई comments आते हैं कि एलगरो भाई आपकी वीडियो की help से हमारा channel grow हो गया वहीं दूसीरी तरफ कुछ लोग ये भी कहते हैं कि सारी वीडियो देख ली पर हुआ कुछ नहीं And जब मैं उन चैनल को खोल कर देखता हूँ सारी वीडियो तो जोड़ो भाई उन लोगों ने मेरी एक भी बात apply नहीं करी होती है तो वीडियो एंड होने से पहले मैं तुम्हें strategy तो मस्त बता दूँगा क्या बनाए कैसे बनाए और उन पर views कैसे लाएं पर apply करना तुम्हारी जिम्नदारी होगी योट्रियो पर व्ट्रव थीज़ो तो हजारों लोग बनारें और क्या वो ग्रो हो रहे हैं नहीं pastel टव Whew भनाना एक चीज यह और शोही ही डारेक्शन वेडियो बनाने के लिए तुम्हेंं ली थीज़ों पर ध्यान दे ना है इंटरेस्ट, ओडियंस एंड तुम्हारा अनफेर एडवांटेश अगर तुम्हें टेक पसंद है जो बी वीर्ड या यूणीक गैजट्स आते हैं उन्हें चलाने में मज़ा आता है तो शायद तुम टेक में इंटरेस्टेड हो अगर तुम्हें गूमना पसंद है तो वो तुम्हारा interest है इसमें तुम vlogs बना सकते हो अगर हर टाइम camera पकड़ कर रखना पसंद नहीं है तो tour guide videos बना सकते हो voiceover वगर अगर के नैनिताल में जाएंगे तो पर वहां करे क्या और कैसे चाइना और USA के बीच क्या हुआ रशिया यूक्रेन रिलेशन्स में आगे क्या होने वाला है अगर मेरी तरह ये सब सुनकर तुम्हें भी मज़ा आता है तुम जियो पॉलिटिक्स में इंटरस्ट रखते हो ऐसे में एक सके यूट्यूब देखो अब्जर्व करो आज के टाइम में कौन से टाइप के चैनल्स ट्रेंड में हैं जैसे कुछ महीनों पहले इन्फोटेन्मेंट और के स्टेडी वाले चैनल्स का एक बूम आया था चैनल्स जैसे की ठिंक स्कूल आदित्य सैनी अंड अधर इवन अगर तुम एंटर्टेन्मेंट वीडियो बनाते हो अच्छी वीडियो की तो तुम एक्सपेक्ट कर सकते हो आज नहीं तो कल तुमारे 10 मिलियन सब्सक्राइबर्स भी हो ही जाएंगे बट गार्डनिंग का चैनल है नॉर्मल केस में यहां 1 मिलियन सब्सक्राइबर्स करना भी बहुत बड़ी बात हो जाएगी लाइक लिमिट है तरे तो तुम्हें केवल अपना इंट्रेस्ट नहीं देखना है यह भी देखो कि जादा ओडियन्स कहां है जो तुम बनाना चाहते हो लोग उसे देखना भी चाहते हैं या नहीं और एक्जांपल एल ग्रोपर केवल तीन महीनों में 100 के सब्सक्राइबर्स हुए थे एक तो क्रिटिक के टाइम मेरा यूट्यूब ग्रोथ में इंट्रेस्ट था और दूसरा उसमें ओडियन्स का भी काफी जाता इंट्रेस्ट था टेक्निकल योगी बाई डेली वीडियो डालते हैं हर वीडियो पर करी 50,000 व इससे पका हो जाता है कि गेमिंग में ओडियन्स भी लाखों नहीं बलकि मिल्लियन्स में है यानि इधर ओडियन्स की डिमांड भी है पर मैं तो दो साल से वीडियो डाल रहा हूं मेरा चैनल तो ग्रोनी हुआ क्यों एंड यहां आता है हमारे स्टेप वन क्या बनाएं का साधातर यूट्यूब चैनल्स ग्रोध हो जाते हैं बट या तो हम समझी नहीं बाते कि इसने क्या लग किया या तो हमें लगता है कि यार यह ऐसा कैसे गरबार है इतना तकड़ा कॉंटेंट यह रेगुलरली बना कैसे पाता है दोनों का ही आंसर है अनफेर इंपरिशन में केवल तुम्हें काफी अच्छे से आती है एक तुम हो और एक कोई क्रिकेट कोच है जिसको की बैटिंग की काफी बड़े नौलेज है दोनों सेम डे पर अपना अपना चैनल बनाते हैं और कॉंटेंट दोनों का ही क्रिकेट बैटिंग टिप्स के उसे बस कैमरा प्रेजन सीखने होगे और वह मस्त वीडियो बना पाएगा वहीं तुम्हें वीडियो बनाने के लिए बैटिंग की वो नौलेज चाहिए होगी जो कि चाहिए तुम्हारे पास है ही नहीं और इसलिए इस टाइप के चैनल में कोच एक अनफेर होगी ऐसी ही अगर एक entrepreneur business case studies बनाता है तो वो उसका अनफेर एडवांटेज होगा व्लॉक्स वो अल्रेडी फेमस है तो लाइक लोग उसे देखेंगे एडिटर का एडिटिंग चैनल एंड सो ऑन बट एलगो भाई हमने तो अभी अपनी 12 दग नहीं करी है अनफेर एडवा YouTube culture में involved हो उसे समझते हो तो शायद analysis channel बना सकते हो basically कुछ तो find करो जिसमें कि तुम बाकी लोगों से आगे हो उस knowledge यह skill को content में convert करो and definitely इससे तुमारी growth होने के chances काफी जादा बढ़ जाएंगे and अगर कोई skill नहीं है तो बनाओ न भाई शायद यही reason है कि तुमारा channel grow नहीं कर पा रहा है कि तुमारे पास कोई skill ही नहीं कुछ special ही नहीं for example मेरे को शुरू में YouTube की knowledge नहीं थी बट यूटिवर ही काम करते करते first channel critic को grow करने के बाद मुझे चीजों का idea लगना शुरू हो गया था मैंने elgro बनाया जिसमें मैं interested था audience की demand तो थी ही even इसमें मेरा unfair advantage भी था result तीन महीनों में एक लाग से भी जादा subscribers तो यहां से तुम्हें clear हो जाएगा कि एक new channel को grow करने के लिए बनाना क्या है अब सवाल आता है उस क्या को बनाना कैसे है तो अब चलते है step 2 पर जैसे कि मैंने तुम्हें इस वीडियो के शुरू में कहा था step 2 में मैं तुम्हें literally अपना और कई बड़े यूट्यूबर का secret बताने वाला हूं कि वो कैसे यूट्यूबर ग्रो कर पाते हैं इसके केवल दो parts है observe and create मान लो तुमने decide कर लिया कि तुम्हें YouTube पर एक cooking channel बनाना है ऐसे में channel बनाने से भी पहले simply YouTube पर जाना search करना cooking and देखना कौन से channels top पर आ रही है कुछ नहीं तो top 20 channels को तो subscribe करना ही and by the way ideally इस काम के लिए अलग से YouTube आइडी बना लेना ताकि like work वाली आइडी होगी तो तुम distract नहीं होगे अब इन top 20 channels की videos को एक एक करके देखना शुरू कर दो एक आत दिन तो तुम्हें कुछ भी नहीं करना है बस इनकी videos को देखना है ये करने से ऐसा content तुमारे mind में घूमने लग जाएगा तुम्हें पदा भी नहीं लगेगा कि यार या idea कहां से आया बट actual में वो ideas ये videos देख डालते हैं या नहीं और अगर डालते हैं तो क्यों और नहीं डालते हैं तो क्यों विडियो के इंट्रो में वह ऐसा क्या करते हैं जिसे टॉप चैनल की videos पर तो millions में आ जाते व्यूज बट बाकी पर वही 500 पर एक्जामपल नोटिस करो fact channels कैसे fact बताते हैं जादा हॉरर वा करने के बाद तुम्हें देखना है अभी के टाइम में क्या चीज़ा सबसे जादा वर्क रही हैं तुम क्या क्या कर सकते हो पर एक्जामपल डिसाइड गरो तुम्हें अपनी नीश के हिसाब से facecam करना है या voiceover videos बनाने है थामनेल सिंपल रखना या complex करना है जैसे ही तुम इतना काम करोगे तुम्हें समझा जाएगा कि वाइरल कॉंटेंट क्रियेट कैसे करना है ऐसे में अब सवाल आएगा कि इस कॉंटेंट पर व्यूज कैसे लाएं इसका जवाब लेट वाली वीडियो पर क्लिक करके जान लो बिकॉस यह वीडियो ज्यादा लंबी हो रही थ दिया है तो उसको देख लो एंड वरो वन आफ माई बेस्ट वीडियो काफी एफ़र्ट लगाया तो भाई कॉमेंट में थोड़ी तारीफ कर दोगे तो खुशी मिल जाएगी बस